टोटके, डायन, तांत्रिक एक गांव में ही नहीं अपितु शहरों में भी हुआ करते हैं। आज हम आपको गुजरात की ही एक कहानी सुनाने जा रहे हैं। मैं और मेरा दोस्त सापुतारा घूमने गए हुए थे। सापुतारा ऐसे घूमने में बहुत अच्छा जगह है। वहां घूमते घूमते एक चना बेचने वाले से हमारी दोस्ती हो गई। चना बेचने वाले ने हमें बहुत कुछ वहां के बारे में बताया। उसने यह भी बताया कि यहाँ एक बुढ़िया है जो तांत्रिक है, जिसे बहुत सारे लोग डायन भी कहते हैं। वह तंत्र मंत्र टोने टोटके किया करती है। हमने उस भेल वाले से, उस चने वाले से कहा कि हमें उस बुढ़िया को देखना है, क्या तुम हमें उसे दिखा सकते हो? उस भेल वाले ने कहा ठीक है दिखाऊंगा, पर सौ रुपये लगेंगे। मेरे दोस्त ने कहा ठीक है चलो चलते हैं, देख कर आते हैं। भेल वाले को हमने सौ रुपये दिए और उसके साथ वह जगह पर ले गया हमें जहां वो बुढ़िया रहती थी। घना जंगल था, बहुत सारे पेड़ थे वहां पर, और वो बुढ़िया सुनसान जगह पर एक झोपड़ी में रहा करती थी। हम लोग वहां पहुंच गए। दूर से ही झोपड़ी काफी डरावनी लग रही थी। झोपड़ी के आगे एक छोटी सी झोपड़ी थी। हम दोस्त के साथ वहां पहुंच गए। उस झोपड़ी में बहुत सारी छोटी छोटी मूर्ति रखी हुई थी। मूर्ति किस देवता की थी यह तो बताना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि मूर्ति पता नहीं अजीबोगरीब दिख रहे थे। मुझे समझ में नहीं आई कि मूर्ति किस प्रकार की है। हमने दोस्त से कहा कि चलो अंदर देखते हैं, घर में शायद वो बुढ़िया हो। हमने देखा एक चारपाई पे एक बुढ़िया सो रही है। अस्सी वर्ष की उम्र की वो बुढ़िया थी जो चारपाई पर सो रही थी। बुढ़िया काफी डरावनी दिख रही थी और आसपास कई ऐसे सामान बिखरे पड़े थे जिसे देखने का भी डर लगता था। कपड़े जहां तहां बिखरे पड़े थे। ऐसा लग रहा था बुढ़िया काफी समय से काफी बीमार है, चल फिर भी नहीं सकती है। मैंने मेरे दोस्त से कहा कि यहां से चुपचाप निकलने में ही भलाई है, यहां से चलते हैं। हम और हमारे दोस्त वहां से निकल पड़े। बस स्टेशन आकर हम लोगों ने बस की टिकट कटाई और बस का इंतजार करने लगे। लमसम नौ बजे के करीब हमारी बस आई। हम बस में बैठ गए। बस वहां से चल पड़ी। थोड़ी दूर चलने पर ही बस में जोर से ब्रेक लगी और बस रुक गई। हमने सोचा शायद कोई यात्री हो जिसे बस में बिठाने के लिए बस वाले ने बस रोक दी है। एक बुढ़िया बस में चढ़ी। उस बुढ़िया को देखते ही हमारे चेहरे की रंग उड़ गई। हमने देखा वो बुढ़िया वही बुढ़िया थी जो उस समय चारपाई पर सो रही थी। अस्सी वर्ष की बुढ़िया देखने में ही समझ में आ रहा था कि काफी डरावनी दिख रही थी। बाल खुले हुए थे। वो बुढ़िया एकदम झुकी हुई थी और बिल्कुल हमारे पीछे जाकर बैठ गई। हम दोनों दोस्त के रोंगटे खड़े हो गए। हमें लगा कि अब वो बुढ़िया हमारे पीछे पड़ गई है, अब हम क्या कर सकते हैं।
बस वहां से चल पड़ी। हम दोनों की हिम्मत नहीं हो रही थी कि पीछे पलट कर देखें कि बुढ़िया क्या कर रही है। थोड़ी दूर चलने पर मेरे दोस्त ने मुझे हिम्मत दी कि पीछे पलट कर देखो कि बुढ़िया है या कोई और है वहां पर। हमने पीछे पलट कर देखा तो बुढ़िया वहां पर नहीं थी, उसकी जगह पर कोई खूबसूरत औरत बैठी हुई थी। मैं वहां से आगे चल पड़ा। नींद आ गई, काफी दूरी थी बस की, इसलिए नींद आ गई। वलसाड़ बहुत दूर है सापुतारा से, इसलिए हमें नींद आ गई। हम लोग सो गए। जब बस स्टेशन आई तो बस के कंडक्टर ने हमें उठाया। हम उठकर बैठ गए। देखा तो पीछे वो औरत भी अब नहीं थी। हम दोनों वहां से उतरे, काफी चिंता में थे, सोच रहे थे कि हम लोगों से बहुत बड़ी गलती हो गई है, अब क्या किया जाए, कहाँ जाया जाए, कैसे बचा जाए, कहीं वो बुढ़िया फिर ना दिखे और कहीं हमारे पीछे ना पड़ जाए। हम दोनों वहां से निकले और हनुमान जी की एक मंदिर है, उस हनुमान जी के मंदिर में जाकर प्रार्थना और पूजा की और तब जाकर घर पहुंचे। आज भी जब उस घटना को हम याद करते हैं तो सोचते हैं कि कहीं वो बुढ़िया आज भी हमारे पीछे खड़ी तो नहीं है, कहीं आज भी हमें कहीं दिख तो नहीं जाएगी। शायद कौन थी वो बुढ़िया थी या वो औरत, क्या हमें भ्रम हुआ था, क्या वो बुढ़िया हमारा पीछा कर रही थी। हम आज भी इस बात को लेकर काफी टेंशन में और काफी चिंता में आ जाते हैं। कहानी कैसी लगी आप जरूर हमें कमेंट करके बताएं। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और बहुत जल्दी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे। आप जितना लाइक करेंगे उतना जल्दी जल्दी हम वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए हमें।